नमस्कार दोस्तों, भारत के गौरव यानी कि pride of India के इस वीडियो में आपका स्वागत है, जिसमें हम बात करेंगे भारत के रहने वाले भारतीय मूल के कुछ ऐसे व्यक्तियों के बारे में जो आज भारत का नाम रोशन कर रहे हैं, भारत को गौरवान्वित कर रहे हैं। इसी में से कुछ ऐसे नाम से यानी कि हेड ऑफ स्टेट्स के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे जो भारतीय मूल के हैं। तो पुर्तगाल, Ireland, Guyana, Mauritius, Singapore, ये वो देश हैं जहाँ के head of state present time में एक भारतीय मूल के व्यक्ति हैं। तो इसमें से जो पहला नाम आता है वो है prime minister of Mauritius, A sorry माफ़ कीजिएगा, prime minister of Portugal. तो पुर्तगाल के जो प्रेजेंट टाइम में जो वहाँ के प्रधानमंत्री हैं उनका नाम है Antonio Costa. Antonio Costa ji actually पुर्तगाल के एक सौ उन्नीसवें प्रधानमंत्री हैं जो कि भारतीय मूल से हैं। भारतीय मूल इस परिप्रेक्ष्य में कि इनकी जो फैमिली है वो गोवा से बिलोंग करती है। एक्चुअली 1961 के पहले गोवा एक पुर्तगाल की कॉलोनी हुआ करती थी और वहाँ पर ही इनके दादा परदादा निवास करते थे। यहाँ से फिर उसके बाद ये लोग शिफ्ट हो गए मोजाम्बिक। मोजाम्बिक जो कि आज अफ्रीकन कंट्री है एक, और उस वक्त ये पुर्तगाल की एक कॉलोनी हुआ करती थी। फिर मोजाम्बिक से ये पुर्तगाल की ओर शिफ्ट हो गए। तो इस तरीके से देखें तो इनका एक कनेक्शन है India के साथ, गोवा राज्य के साथ, और ये एक दो बार India आ भी चुके हैं और गोवा भी एक दो बार गए हैं ये अपने गांव में। और अगर हम पुर्तगाल की बात करें तो पुर्तगाल वही देश है जहाँ के वास्को डी गामा ने भारत के समुद्री मार्ग की खोज चौदह सौ अंठानवे में की थी, जिसके बारे में आप हिस्ट्री यानी कि मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ते ही होंगे। और पुर्तगाल की स्पेशलिटी की बात करें तो पुर्तगाल तीन ओर से स्पेन से घिरा हुआ है और इधर से इसको समुद्र मार्ग मिलता है और ये यहाँ से। और अगर जलीय मार्ग से बात करें तो ये मोरक्को से साउथ से घिरा हुआ है। और इसके अलावा अगर दूसरा बात करें तो हम prime minister of Ireland यानी कि Ireland के जो प्रधानमंत्री हैं लियो वाराडकर, लियो वाराडकर जी भी एक भारतीय मूल हैं, भारतीय मूल के हैं। ये महाराष्ट्र, ये देखिए जब वाराडकर जी भारत आए थे तो उनका ये स्वागत किया जा रहा है। और ये कई जब वो भारत आए थे तो उनका किस तरीके से स्वागत किया गया था। और इनकी फैमिली की बात करें तो 1960 में ये Ireland में इनके पिता शिफ्ट हो गए थे और इनके पिता एक लेखक थे। और अगर इनकी बात करें तो ये प्रोफेशन एज अ डॉक्टर हैं। और Ireland की अगर हम बात करें तो Ireland की जो कैपिटल है वो डबलिन है और यह एक यूरोपियन कंट्री है। इसके बाद अगर हम बात करें prime minister of Guyana की, तो गुयाना के जो वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं वो हैं मोसेस नगमुत्तो। तो जो ये नगमुतो जी हैं, ये 2015 में गुयाना के प्रधानमंत्री बनते हैं। और अगर इनकी बात करें हम तो ये एक तमिल प्रोफेशन, ये एक टीचर, जर्नलिस्ट, लॉयर, तो आप देख सकते हैं कि ये कितने टैलेंटेड हैं। पहले टीचर थे, फिर जर्नलिस्ट थे, फिर लॉयर बने, फिर उसके बाद अपने करियर को पॉलिटिक्स में लेकर आए, तो काफ़ी टैलेंटेड हैं। और इनको जो है थर्ड वर्ल्ड तमिल कॉन्फ्रेंस जो है इसको भी इन्होंने होस्ट किया था। और अगर हम बात करें गुयाना की, तो गुयाना एक दक्षिण अमेरिकी देश है जो कि यहाँ ब्राज़ील, वेनेजुएला से घिरा हुआ है। और यहाँ बात करें तो अटलांटिक ओशन से। फिर इसके बाद अगर हम बात करें मॉरिशस यानी कि prime minister of Mauritius, prime minister of Mauritius जो हैं ये इनका नाम है प्रविंद कुमार जगन्नाथ। तो अगर इनकी बात करें तो ये उत्तर प्रदेश, जो उत्तर प्रदेश का बलिया ज़िला है, वहाँ से इनके परिवार रहने वाला वहीं से था। और 1873 के लगभग इनकी जो, इनके जो दादा परदादा थे उनको अंग्रेज़ लोग मज़दूर बना के गन्ना बोने के लिए एक लेके गए थे, जिसे हम लोग नॉर्मली गिरमिटिया मज़दूर भी कहते हैं, गिरमिटिया मज़दूर। तो वहाँ से उनको मॉरिशस ले गया था, ले गए थे। मॉरिशस में काफ़ी संख्या इंडियंस की है और वहाँ पे Hindi as a Bhojpuri language वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बोली भी जाती है, ये भी आप जानते ही होंगे। और मॉरिशस की बात, मॉरिशस की बात करें तो देख लीजिए, ये है मॉरिशस, जो कि एक अफ्रीकन कॉन्टिनेंट का कंट्री है, जो कि मेडागास्कर के इस साइड यानी कि पूर्व की ओर पड़ता है और इंडियन ओशन में ये कंट्री है। फिर इसके बाद अगर हम बात करें, ये है President_of Singapore की एक समुदाय है और वो ये एक इंडियन ओरिजिन की हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें सिंगापुर की, तो सिंगापुर की आप स्थिति देख सकते हैं। सिंगापुर लगभग तीन ओर से मलेशिया से घिरा हुआ है। और अगर हम हलीमा की बात, हलीमा जी की बात करें तो ये जो इस बार चुनाव हुआ था इसमें बिना चुनाव, मतलब चुनाव हुआ नहीं और एकमात्र यही प्रत्याशी थी, तो बिना वोटिंग के ये जीत गई थी। तो इस तरीके से ये हमारा पूरा लेक्चर था। इस पूरे लेक्चर को देखने के लिए आपका थैंक्स. और हाँ, अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसको लाइक शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि आपको पसंद आ रहा है तो कमेंट करिए। हम लगातार इस पर एक नेक्स्ट सीरीज बनाएंगे जिसमें भारतीय मूल के जो कंपनीज़ के सीईओ हैं, चाहे वो अदर प्राइवेट सेक्टर, चाहे वो गवर्नमेंट सेक्टर में किस तरीके से अपना इन्फ्लुएंस बनाए हुए हैं, इंडियन डायस्पोरा जो है वो कितनी पावरफुल है, पावरफुल है पूरे वर्ल्ड में, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।